नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सरोज शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे channel Haryana update daily news. बात करेंगे rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो करते हैं शुरू। देखिए, पहली बड़ी खबर आपको बता देता हूँ, rewari के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी। देखिए, आप सभी को पता है कि काफ़ी दिनों से जो एम्स है उसको चलते कुछ भी नहीं हो रहा था, कि मतलब कह रहे थे कि बनेगा बनेगा, लेकिन इसके बारे में एग्जैक्ट कुछ भी नहीं बताया जा रहा था। हालांकि एक बड़ी स्टेटमेंट आई है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। राव इंद्रजीत सिंह केंद्रीय मंत्री है, मंत्री है जो, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि माजरा में बनने वाला देश का 22वां एम्स का शिलान्यास देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही करेंगे। उन्होंने बताया कि इस संबंध में वे लगातार प्रधानमंत्री कार्यालय के संपर्क में हैं और जल्द ही स्वयं प्रधानमंत्री से मिलकर भी एम्स के शिलान्यास के लिए निमंत्रण देंगे। केंद्रीय मंत्री इस संबंध में बुधवार मतलब कल के दिन कहा कि एम्स किसान समिति में अधिकारियों की बैठक लेकर भूमि अधिग्रहण से संबंधित रिपोर्ट ली और अधिकृत भूमि को जल्द से जल्द केंद्रीय स्वास्थ्य विभाग को सौंपने के संबंध में कार्रवाई के निर्देश दे दिए हैं। इसके बाद केंद्रीय मंत्री ने कहा कि माजरा के किसानों का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि उन्होंने अपने क्षेत्र में स्वास्थ्य संबंधी देश की बड़ी संस्था एम्स को लाने के लिए स्वेच्छा से जमीन दान दे, हम कह सकते हैं जमीन देने का काम किया है। राव ने कहा कि एम्स से न केवल दक्षिण हरियाणा को बल्कि साथ सटे राजस्थान को भी इसका फायदा मिलेगा। उन्होंने कहा है कि जल्द से जल्द अब इसका शिलान्यास करा दिया जाएगा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मैं बात कर रहा हूं लगातार कि वो इसका शिलान्यास जल्दी से जल्दी करे। वे जम भी, वे ये भी बता रहे हैं कि वे जमीन से संबंधित सभी औपचारिकताओं को जल्द से जल्द जल्द लोग पूरा करें और अधिकृत जमीन को केंद्रीय स्वास्थ्य विभाग को सौंप दे। लगभग 190 एकड़ जमीन अधिकृत की जा चुकी है और इसके बाद ये कहा जा रहा है कि लगभग 750 बिस्तरों का अस्पताल होगा, जिससे मेडिकल कॉलेज, नर्सिंग, कई लोगों को मतलब कह सकते हैं फ़ायदा होगा और इससे लगभग 3000 लोगों को प्रत्यक्ष और लगभग 10,000 लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से फ़ायदा होगा, उनको रोजगार मिलेगा। और आपको बता दूं लगभग तेरह सौ रुपये, रुपये, तेरह सौ करोड़ रुपए केंद्र सरकार देगी एम्स के निर्माण के खर्चे पर। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर आपको बता देता हूँ, पशु क्रूरता अधिनियम में दो लोग काबू। देखिए, पुलिस ने राजस्थान से मेवात की ओर जा रहे एक ट्रक में निर्ममता से भरकर ले जाई जा रही 34 भैंस मुक्त कराई है। पुलिस के अनुसार राजस्थान के लोग थे जो इनके अंदर भर के लेके जा रहे थे भैंसों को, और आपको बता देता हूँ दोनों आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और उसके बाद उनके खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। इसके बाद तीसरी बड़ी खबर, rewari में वाहनों पर शिकंजा। देखिए, बुधवार मतलब कल के दिन आरटीए की टीमों ने एक बार फिर सवारियां बैठाने वाले प्राइवेट वाहनों के खिलाफ कार्रवाई की। देखिए, आप सभी को पता भी होगा कि कुछ प्राइवेट वाहन होते हैं, गाड़ी वाले जो क्या करते हैं, लोगों को बैठा ले जाते हैं और उनसे रुपए ले लेते हैं, गुड़गांव या दिल्ली जहाँ भी मतलब जा रहे होते हैं वहाँ उनको छोड़ देते हैं। इसके बाद 33 वाहनों को रोडवेज वर्कशॉप में इम्पाउंड करने के बाद उनसे लगभग 3.5 लाख रुपए से अधिक जुर्माना वसूल है। आरटीए टीमों की इस कार्रवाई के बाद ड्यूटी पर जा रहे कर्मचारियों का गुस्सा सातवें आसमान पर था। आपको देखिए पूरी खबर बताता हूँ।
पूरी खबर यही है कि जो लोग ये गाड़ी में बैठा कर लेके जाते हैं लोगों को, इससे से रोडवेज़ को काफ़ी नुकसान होता है और रोडवेज़ घाटे में जाती रहती है। इसके चलते आरटीए टीम पहुंची और उन लोगों के चालान काटे जो अब कह सकते हैं कि गाड़ियों में बैठा के लोगों को लेके जाते थे, गुड़गांव, दिल्ली, मेवात, जहाँ भी छोड़ते थे। इसके चलते देखिए जो उनमें ये बताया गया कि कुछ लोग टीचर्स भी थे, गवर्नमेंट टीचर जो लोगों को बैठा के ले जाते थे और उनके भी चालान वगैरह काटे। और देखिए जो टीचर थे वो काफ़ी गुस्से में थे क्योंकि वो कह रहे थे हम लेट हो रहे हैं आपके कारण, तो इसके चलते वो लोग गुस्से में भी थे। तो देखिए अधिकारियों ने कहा कि हमारा भी एक काम है, अब देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन लगभग साढ़े तीन लाख रुपए से ज़्यादा वसूली की गई है। और ये वसूली देखिए किस लिए की गई है, ये वसूली एक तरीके से चालान काटने के रूप में की गई है। और आपको बता देता हूँ ये बिल्कुल एक तरीके से एक्शन लिया गया है क्योंकि रोडवेज़ को काफ़ी घाटा हो रहा है इस चीज़ से। रेवाड़ी की बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इसी के साथ धन्यवाद।